So hey guys, how are you all? And we are live on Unacademy NEET Live Daily बच्चों, और आज हमारा ray optics पर, रिफ्रैक्शन पर, lenses पर लेक्चर नंबर 6 है, जिसमें हम combination of lenses की बात करेंगे, कटिंग ऑफ lenses की बात करेंगे बच्चों, सिल्वरिंग ऑफ lenses की बात करेंगे। और ये टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि थोड़ा भी अच्छा पेपर अगर बनाना हुआ, थोड़ा भी अगर आपके साथ खेलने का मन किया, तो आज की इस क्लास के जो टॉपिक्स हैं बच्चों उन पर आपके साथ खेलने की कोशिश की जाएगी। तो अगर आप बड़ी शिद्दत से, बड़े ध्यान से अगर इस लेक्चर पर कंसंट्रेट करते हैं तो फिर आपके साथ खेला नहीं जा पाएगा। चाहे वो सिल्वरिंग ऑफ lenses की बात करें, चाहे वो कटिंग ऑफ lenses की बात करें, चाहे वो combination of lenses की बात करें, बखूबी आप सीख पाएंगे कि कैसे इन सवालों को प्रोसीड करते हैं बच्चों। तो before starting with this session with this top team of Unacademy NEET जो आपको आपके ड्रीम कॉलेज तक पहुंचा सकती है, बशर्ते आप इतने, आपने इस चैनल को SCRIBE किया है। SCRIBE करने पर आपको मिलेंगे डॉक्टर सचिन कपूर सर, जिन्होंने एम्स, एआईपीएमटी, डीपीएमटी तीनों में ऑल इंडिया रैंक 1 दिया है। अश्वानी त्यागी सर, जिन्होंने कई सारे सिंगल डिजिट रैंक दिए हैं। Namo Kaul sir and myself Mahendra Singh, right. तो ये इंडिया की एक बेहतर टीम आपको मिल जाएगी बच्चों, जो जिनका टॉप कंटेंट बेस्ट टेक्नोलॉजी की मदद से आप तक पहुंच पाएगा, आपके घर तक पहुंच पाएगा विदाउट एनी कॉस्ट बच्चों। तो जस्ट SCRIBE कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को हिट कर दीजिए। अब इस पूरी टीम के साथ आप टेलीग्राम पर इंटरेक्ट कर सकते हो, तो अपना फोन उठाइए, TELEGRAM App को अपने फोन में इंस्टॉल करें बच्चों, और इंस्टॉल करने के बाद में tiny U R L dot com slash neet live chat इस यूआरएल को अपने फोन के ब्राउजर में एंटर करें, आप हमारे साथ जुड़ पाएंगे और कई सारी चीजों के बेनिफिट ले पाएंगे, ठीक है। दूसरी बात है, इस पूरी टीम ने बेस्ट एफर्ट आपके लिए प्लान किया है बच्चों, एक जबरदस्त एफर्ट लगाकर एक स्ट्रक्चर्ड वे में आपके लिए क्रैश कोर्स लॉन्च किया है प्लस पर, जो आपकी रैंक को बूस्ट कर सकता है, क्योंकि उस क्रैश कोर्स में आपको यहां पर टेस्ट भी मिल जाएंगे, क्विजेस भी मिल जाएंगे, लाइव डेडिकेटेड डाउट सेशन होंगे बच्चों, मोर पर्सनलाइज्ड वे में not only Unacademy NEET team will guide but as well Kota और दिल्ली के टॉप एजुकेटर्स भी आपको यहां पर मिल जाते हैं। तो आ जाइए इस पूरी टीम के साथ अपनी रैंक को बूस्ट करने के लिए बच्चों। अपना फोन उठाइए, Unacademy लर्निंग है which is the most trending है, इसको इंस्टॉल करो। इंस्टॉल करने के बाद में प्लस पर जाना, select NEET category and then get subscription बच्चों। उसके बाद में यहां पर मल्टीपल ऑप्शंस अवेलेबल हैं। If you are targeting for the crash course then you should go with the 6 month subscription बच्चों। Although you can join for the 3 months, बच्चों 6 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेंगे उन्हें additional benefits, additional practice papers, mock papers मिल जाएंगे, जिससे उन्हें काफी बेनिफिट्स मिलेंगे बच्चों, राइट जी। You can use code MSLIVE, जिससे आपको एडिशनल बेनिफिट्स मिलेंगे, 10% इंस्टेंट डिस्काउंट्स और साथ ही साथ और भी कई सारे एसोसिएटेड बेनिफिट्स। और मुझसे डायरेक्टली आप बात भी कर सकते हैं, कांटेक्ट भी कर सकते हैं, I can share everything with you guys, right. चलिए फटाफट देखिए यहां पर, the future belong to the competent, get good, get better and be the best. Obvious बात है यार, अगर आपको, अगर आपको बेहतर बनना है, अगर आपको वहां जाना है जहां जाने की आपने सोच रखी है, तो अगर आपका, आपका नजरिया या आपका जो ड्रीम है, जो आपका लक्ष्य है वो बहुत बड़ा है, तो उस बड़े लक्ष्य के अकॉर्डिंग आपको अपने आप को बेहतर बनाना पड़ेगा। आपके जो आसपास की जो संगत है, जो एनवायरनमेंट है, वो भी बेहतर करना पड़ेगा। जिन लोगों के गाइडेंस में आप हैं वो भी आपको बेहतर सेलेक्ट करने पड़ेंगे। तो अच्छे लोगों की गाइडेंस में आप आओगे, अच्छी बातें आपको मिलेंगी, अच्छी बातों के साथ साथ बेहतर बातें आपको मिलेंगी। और अगर उन्हें आप अपने, अ, बिहेवियर में इनकलकेट करते हैं, अगर आप अपने डे टू डे लाइफ में उन्हें मिक्स करते हैं बच्चों, तो आप बेस्ट बन ही जाते हैं। ठीक है, तो ये होती है बच्चों छोटी छोटी चीजें, जैसा कि मैंने अपने एक सेशन में एटीट्यूड ऑफ ग्रेटिट्यूड कहा था, कई सेशन में मैं मेडिटेशन के बारे में बात कर चुका हूं। तो ऐसी कई सारी चीजें होते हैं। तो आप में से किसी को भी अगर ऐसी किसी तरह की प्रॉब्लम हो कि सर कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहा हूं, एंजाइटी है, स्ट्रेस है, परेशानी है, तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट जरूर करिए बच्चों, आपको 10 मिनट में आपका सारा नजरिया बदल देंगे। चलिए, तो हम combination of lenses की बात करते हैं। बिफोर that देख लेते हैं कि कौन कौन आ चुका है। Welcome Veda, welcome Medha, welcome Pritam, Sameer, Ankit, Rajesh, Bilal Ahmed, Karishma, doctor Meenti, Bushra, Srishti, क्या बात है, संगीता, करिश्मा, सोनम, काफी सारे फ्यूचर डॉक्टर्स आ गए बच्चों। तो फटाफट से इस लिंक की, इस, इस, आ, इसकी लिंक को कॉपी करो बच्चों लेक्चर की, और अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे खड़का कर आ जाओ, ढिंडोरा पीट दो, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का बेनिफिट आज ले सके बच्चों। दो lenses से उन्हें कॉन्टेक्ट में रख दिया, यहां पर कहीं ऑब्जेक्ट होगा बच्चों, दिस इज आपका ऑब्जेक्ट। ठीक है, अब बड़े ध्यान से सुनना और प्यार से सुनना। यहां पर जो ऑब्जेक्ट है माय डियर फ्रेंड्स, इस ऑब्जेक्ट का एक इमेज बनाएगा, कौन बनाएगा? तो पहले बनाएगा lens नंबर 1। तो lens नंबर 1 के लिए आप यहां पर लिखोगे sir considering refraction with the help of lens number 1, I can write 1 by V one minus 1 by U is equal to 1 by F one. Getting my point और नॉट? ये lens 1 के लिए हुआ, जहां पर V one is the image formed by lens 1। जो इमेज, जो इमेज बनाएगा lens 1, वो इमेज एज एन ऑब्जेक्ट काम करेगी किसके लिए? आपके सेकेंड वाले lens के लिए। तो यहां पर देखिए इंटरमीडिएट इमेज जो क्या करेगा, एक्ट एज ऑब्जेक्ट बच्चों, ये क्या करेगा, तो मैं लिख भी दे रहा हूं यहां पर एक्ट एज ऑब्जेक्ट, ये एक्ट करेगा बच्चों एज ऑब्जेक्ट किसके लिए, तो आप बोलेंगे सर 4 आपके L2 के लिए। सो दैट इज वाई जब हमने फाइनल यहां पर रिफ्लेक्शन का फॉर्मूला लगाया lens का, तो उसमें लिखेंगे 1 by V, that is the final image distance minus 1 by V one, क्योंकि आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस u की जगह हमने वी वन रखना है, is equal to 1 by F two.
अगर आप इन दोनों को क्या करेंगे बच्चों, ऐड करेंगे, अगर हम इन दोनों को ऐड कर देते हैं तो ये प्लस का ये माइनस का कैंसिल आउट हो जाएगा। रिजल्ट हमारे पास आएगा बच्चों one by V minus one by U is equal to this is one by F one and plus this is one by F two. अब अगर आप यहां पर देखते हैं सर तो this is one by V मतलब final image distance minus one by object distance. इस पूरी कहानी को हम बोलते हैं बच्चों वन बाई एफ। चूंकि यहां पर दो अलग-अलग lenses हैं और उनका इनिशियल और फाइनल रिलेशन यहां पर है बच्चों, इस पूरे मसाले को, इस पूरे मसाले को हमें यहां पर कहना पड़ेगा sir this is one by F equivalent या फिर वन बाई एफ इफेक्टिव, जो भी आप यहां पर नाम दे दें तो बड़ा आसान होता है जी, ठीक है। अंकित बोल रहा है भैया कुछ मदद करो। अंकित आप बात करें बच्चा, राइट जी, राइट। अब बात करें किसी को भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम है बच्चा आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपके पास इंस्टा हैंडल है मेरा, आपके पास टेलीग्राम है, आपके पास वेरियस वेरियस कॉन्टैक्ट्स है बच्चों, किसी भी तरह से आप एक्सेस कर सकते हैं। और अगर आप एक्सेस करके बात करते हैं तो जो भी आपका प्रॉब्लम है विल ट्राई। इनफैक्ट मैं क्या पूरी टीम हमारी कोशिश करती है बच्चों की आपकी, अ, सब्जेक्ट के, सब्जेक्ट के बात में, सब्जेक्ट के बारे में तो आपकी मदद की ही जाए, एडिशनली भी अगर आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम है तो will try our best, right जी। चलिए, लेकिन अभी आप लेक्चर पर फोकस करिए, right. So one by F equivalent is equal to one by F one plus one by F two. Problem आपकी फॉर श्योर दूर हो जाएगी, आप मुझसे बस कांटेक्ट कर लीजिए, right. So one by F equivalent is equal to one by F one plus one by F two, से याद रखिएगा। तो यहां पर अगर दो lenses हैं तो दोनों का एडिशन हो जाएगा, बहुत सारे lenses होंगे तो बहुत सारे lenses का ये सिग्मा यहां पर दिखा रहा है, मतलब उनका सम टोटल हम कर देंगे। एक बात आपको यहां पर ध्यान रखना है इस फॉर्मूले को यूज करते वक्त, और वो ध्यान ये रखना है कि ऑप्टिकल सिस्टम किस तरह का है। अगर दोनों lenses यहां पर कैसे हुए, दोनों lenses अगर यहां पर convex हैं तो दोनों एफ वन और एफ टू पॉजिटिव होंगे। अगर यहां पर एक lens convex है और एक lens अगर concave है तो हमें पता है कि convex lens की focal length हम पॉजिटिव लेते हैं और concave lens की focal length हम नेगेटिव लेते हैं। तो अलोंग विद साइन कन्वेंशन हमें फॉर्मूला यूज करना बच्चों, जब भी कभी हम आगे चल के इन्हें यूज करेंगे, बेहतर है हम सवालों के साथ सीखेंगे इन्हें क्या होता है। फिर आपको मैंने पढ़ाया था ऑप्टिकल पावर, है ना, तो पावर इज इक्वल टू क्या होता है बच्चों, वन डिवाइडेड बाय एफ होता है। तो अगर आप यहां पर देखेंगे चूंकि जो इक्विवेलेंट, जो आपका इक्विवेलेंट इक्विवेलेंट focal length है बच्चों, वो होगा one by F one plus one by F two plus one by F three and so on. तो अगर आप यहां पर लिखेंगे suppose one by F equivalent, suppose दो lenses के लिए, तो क्या लिखोगे बच्चों, one by F one plus one by F two लिखोगे। अगर आप यहां पर पी इक्विवेलेंट की बात करोगे ना, तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका P one plus P two हो जाएगा। और कई बार सवाल थोड़ा सा ना घुमा के पूछ लेते हैं, कई बार सवाल थोड़ा सा घुमा के पूछ लेते हैं, जैसे कैसे, तो अगर आप यहां पर देखें तो वी कैन राइट बच्चों एफ इक्विवेलेंट का वैल्यू, एफ इक्विवेलेंट का वैल्यू लिखा जा सकता है sir F one into F two divided by F one plus F two. ये भी समझ में आता है आपको?
अगर मैं यहां पर एफ इक्विवेलेंट का वैल्यू देखूं तो ये हो जाएगा ना बच्चों F one into F two divided by F one plus F two. This is आपका एफ इक्विवेलेंट। तो अगर मुझे पावर इक्विवेलेंट लिखना हो तो क्या हो जाएगा बच्चों one divided by F equivalent. तो रिजल्ट जो है वो ऐसा आ जाएगा सर आपका F one divided by F one plus F two divided by F one into में एफ टू। तो कई बार, कई बार क्या होता है, चीजें थोड़ी सी कंफ्यूज करते हैं, टर्न करते हैं, थोड़ी सी सिचुएशन को इधर उधर घुमाकर पूछ लेते हैं। अब ऐसा रिजल्ट एक सवाल आ गया जिसमें दो lenses हैं, दोनों convex lenses हैं, एक की focal length F one, एक की focal length एफ टू, और उसका, उसका पूछ लिया कि पी इक्विवेलेंट क्या होगा, और चार ऑप्शन है जो एफ वन एफ टू की टर्म में है। तो ये रिजल्ट हम बना देंगे, ये बनाना आ जाएगा आप लोगों को, राइट, बहुत बढ़िया। चलिए अब यहां से आगे हम देखते हैं सर तो क्या चीजें होती है ये भी देख लेते हैं जरा। मैग्निफिकेशन के बारे में क्या ख्याल है भाई? पहली पहली जो इमेज बनेगी बच्चों उसके यहां पर हाइट बनेगी एच वन आई। क्या बनेगी बच्चों? हाइट बनेगी एच वन आई। समझना ध्यान से, मतलब पहली बार जो इमेज बना, फिर ये इमेज एज एन ऑब्जेक्ट होगी, तो इस वाले के लिए जब आप मैग्निफिकेशन देखोगे एम वन पहले वाले के लिए, तो वो क्या हो जाएगा? Height of image divided by height of object. तो आप लिखोगे sir H one I divided by H naught, H I one divided by क्या हो जाएगा बच्चों एच नॉट. और दूसरे वाला जो lens है, दूसरा वाला जो lens है बच्चों, इसका जब आप मैग्निफिकेशन लिखेंगे एम टू, तो इसके लिए फाइनल इमेज हो जाएगी आपका एच आई, और जो आपका ऑब्जेक्ट है वो क्या हो जाएगा, तो आप बोलेंगे सर एच आई वन। तो वही आपने यहां पर वैल्यू रख दी एच आई वन। जब आप इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, ऐसा क्यों करना है यह भी बता देता हूं। हमने यह पढ़ के रखा हुआ है सर कि फाइनल जो आपका मैग्निफिकेशन होता है वो होता है height of image divided by height of object. चलिए बढ़िया बात है। तो अगर हम इस रिजल्ट को ध्यान में रखते हुए अगर हम इस M1 का और M2 का मल्टीप्लीकेशन करते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा सर कि M1 into M2 जब आप यहां पर करते हैं तो रिजल्ट क्या आएगा बच्चों, ये रिजल्ट आ जाएगा सर आपका HI divided by H I one, H I divide H I one divided by H naught, और इनटू में हो जाएगा सर यहां पर आपका एच आई डिवाइडेड बाय, आप यहां पर क्या लिखेंगे sir H I one, H I one से H I one cancel out हो जा रहा है। तो अगर दो अलग-अलग lenses हैं तो उनके इंडिविजुअल मैग्निफिकेशन का product is equal to the equivalent magnification, जिसे आप H I divided by H naught बोल सकते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं sir final velocity final image divided by आपका डिस्टेंस ऑब्जेक्ट जो होगा, that is V by U. ये भी एक तरीका है। तो अगर यहां पर मल्टीपल lenses हुए बच्चों, कैसे हुए मल्टीपल lenses, तो उसके लिए क्या लिखोगे, for an example multiple lenses में ये लिखोगे सर आप M1 M2, ऐसे लिखोगे सर M2, इनटू में लिखोगे बच्चों M3, एंड ऐसे सो ऑन करके कहां तक लिखोगे सर टिल एमएन लिखोगे। तो बहुत सारे हैं। तो यहां पर एक तरह से कैपिटल पाई जैसा सिंबल होता है बच्चों, जो मल्टीप्लीकेशन के लिए यूज होता है। जैसे समेशन के लिए सिग्मा यूज होता है, सिमिलर टू दैट मल्टीप्लीकेशन के लिए यूज होता है यहां पर पाई। तो ये सिंपल से कॉन्सेप्ट्स हैं यार, बेसिक से कॉन्सेप्ट्स हैं जिन्हें फोकस में रखकर आगे बढ़ना जाता है। ठीक है जी।
चलिए बहुत बढ़िया, अब सवालों पर बात करते हैं, सवालों पर फोकस करते हैं। पूछा है फाइंड द एफ इक्विवेलेंट। चलो अब दो बातें हैं। सवाल आसान अगर करना हुआ बच्चों, जैसे कि एक मिनट का कैलकुलेशन हो जिसे 30 सेकंड्स में फिनिश करना हो, तो फिर वो क्या करेगा, वो जो lenses यहां पर होंगे उनकी focal length दे देगा। जैसे इसकी focal length दे दी 10 सेंटीमीटर, इसकी भी focal length दे दी 10 सेंटीमीटर। दोनों की focal length अगर हमें पता है, दोनों convex lenses है ये हमें पता है, तो आप यहां पर क्या फॉर्मूला लगाएंगे बच्चों, one by F equivalent is equal to one by F one plus आप यहां पर लिखेंगे बच्चों वन बाई एफ टू। तो फॉर्मूले में रिजल्ट रखेंगे सर वन बाई ये हो जाएगा प्लस टेन प्लस ये हो जाएगा सर वन बाई आपका प्लस टेन। सो एफ इक्विवेलेंट का जो वैल्यू है वो हो जाएगा बच्चों आपका ten divided by two, that is कितना आ जाएगा प्लस का पांच सेंटीमीटर। मतलब कि जो रिजल्ट आएगा वो आएगा यहां पर डी। तो ये जो कॉम्बिनेशन है इन दोनों lenses का जो बिहेवियर है बच्चों, जो कॉम्बिनेशन है वो किस तरह से वर्क करेगा, तो आप यहां पर बोल सकते हैं कि सर एक ऐसा बिहेवियर होगा जो convex lens की तरह बिहेव करेगा जिसकी focal length क्या हो चुकी है बच्चों, पांच सेंटीमीटर हो गई। मतलब अगर आप देखेंगे तो इक्विवेलेंट पावर की अगर आप यहां पर बात करेंगे तो वो भी आप यहां पर कैलकुलेट कर सकते हैं sir hundred divided by five that is comes out to be twenty dioptre, twenty dioptre इसका पावर आ जाएगा अगर पूछा हो तो। अब यहां पर क्या बोल दिया बच्चों, find F equivalent. Find F equivalent, एक आपके पास convex है जिसकी focal length बच्चों ट्वेंटी टेन सेंटीमीटर है और एक concave है जिसकी focal length कितनी बच्चों 20 सेंटीमीटर है। तो अगर आप इसे ध्यान में देखते हैं तो आपको एक बात समझ में आएगी सर, इसको देखना जरा, ठीक है। One by F equivalent is equal to, यहां पर आप लिखेंगे सर ये प्लस टेन होगा और यहां पर आप लिखेंगे सर प्लस तो फॉर्मूले का, लेकिन यहां पर आपको लिखना पड़ेगा minus twenty. Why this is so? Because जो convex lens है उसके लिए focal length पॉजिटिव होगा, जो concave lens है उसका focal length यहां पर नेगेटिव होगा। इतनी छोटी सी बात है। सो यहां पर अगर आप देखेंगे सर तो कॉमन ले लीजिए आप यहां पर ट्वेंटी, ट्वेंटी अगर आपने कॉमन लिया तो दिस विल बी, ये हो जाएगा बच्चों प्लस का टू और ये हो जाएगा सर माइनस का one. So one by F equivalent जब आप यहां पर सॉल्व करेंगे तो that would be one divided by twenty. So F equivalent का वैल्यू कितना आ जाएगा बच्चों, ट्वेंटी सेंटीमीटर। कितना आ गया बच्चों, F equivalent is equal to twenty centimetre. As simple as that. बड़ा आसान सा कॉन्सेप्ट है। तो चीजों को समझना होगा कि भाई आप किस तरह से इसे इमेजिन कर सकते हैं, कैसे ये बन सकता है। लेकिन मान लीजिए किसी के दिमाग में ये बात आती है, किसी के दिमाग में ये बात आती है कि सर अगर ये वाला जो है टेन सेंटीमीटर का होता, ये ट्वेंटी सेंटीमीटर का होता है ना, या सवाल एक ऐसा पूछ लिया जाए कि अगर आप यहां पर देखिए ये टेन सेंटीमीटर का है और ये ट्वेंटी सेंटीमीटर का है, मान लीजिए ये भी कितने का होता बच्चों, suppose, suppose if concave lens is also of ten centimetre, अगर आप यहां पर बात करें sir if F two is equal to also ten centimetre, अगर ये भी टेन सेंटीमीटर होता, एफ वन आपका यहां पर टेन, यहां पर एफ वन टेन है बच्चों और आपका एफ टू कितना था ट्वेंटी, तो उस केस में आप यहां पर लिखे sir one by F equivalent is equal to ये होता आपका वन डिवाइडेड बाय प्लस टेन, ये होता प्लस और वन डिवाइडेड बाय ये होता बच्चों minus ten, one by plus ten plus one by ten minus one by ten, ये कैंसिल आउट हो गया, रिजल्ट आता है बच्चों जीरो। रिजल्ट क्या आ जाता है यहां पर आपका जीरो। मतलब आप ये बोलते अगर ये रिजल्ट जीरो आ जा रहा है, इसका मतलब ये है एफ इक्विवेलेंट का वैल्यू इंफिनिटी है और अगर ये इंफिनिटी रिजल्ट दे रहा है बच्चों, है ना, one by ten minus one by ten, this comes out to be zero, तो एफ इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा बच्चों, इंफिनिटी। तो अगर वो क्लोज टू इंफिनिटी आ रहा है दैट मींस कि सर जो भी रेज आप यहां पर, अ, डालेंगे वो ये क्या करेगा, डेविएट नहीं करेगा। तो सिंपल एक, अ, मीडिया की तरह बिहेव करेगा जिसमें rays without any deviation pass हो जाएंगे। तो सवाल उलझाकर पूछे जा सकते हैं, सवाल उलझाकर पूछे जा सकते हैं, तो आप उलझिएगा नहीं। ऐसे क्वेश्चन जब आते हैं तो whatever result comes out बच्चों, जो कॉन्सेप्ट लगाकर रिजल्ट आ रहा है आप उसी को टिक करेंगे और आप आगे बढ़ेंगे। अभी और आगे आपको सिखाता हूं कैसे। जरा यहां पर एक सवाल दिया हुआ है, इसको देखना जरा ध्यान से, ठीक है। This is F by two. A वाला ऑप्शन आपको यहां पर नजर नहीं आ रहा, तो ए वाला ऑप्शन इज एफ है बच्चों, बी वाला option is F by two, C वाला option is four F by three and D वाला option is three F by four. थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना, कैलकुलेशन में थोड़ा सा सोचकर करने वाला बात हो जाएगा, ठीक है। कैसे रीड करते हैं, टू आइडेंटिकल ग्लास, मतलब यहां पर आपका जो है three by two is the refractive index, equi convex lenses of focal length F are kept in the contact. The space between the two lenses is filled with water. Okay, the focal length of the combination will be. अब यहां पर ध्यान से सुनना, कई बार क्या होता है कि यहां पर हड़बड़ी में आंसर गलत हो जाता है बच्चों, लेकिन हमें हड़बड़ी किस बात की है, हमें तो यह समझाया गया है कि सर अगर यहां पर एक कॉन, एक आपका convex lens है, फिर दूसरा यहां पर आपका एक convex lens है, इस तरह से ये क्या है सर, दोनों आपस में कॉन्टेक्ट में है। अगर ये कॉन्टेक्ट में है और इनके बीच का जो मट-, यहां स्पेस था बच्चों, इनके बीच का जो स्पेस है वो पानी से भर दिया, किससे भर दिया बच्चों, वाटर से। तो आप यहां पर ये ऑब्जर्व कर पाएंगे माय डियर फ्रेंड्स कि ये एक कैसा lens होगा बच्चों, ये convex lens की तरह बिहेव करेगा, this is a convex lens. ये वाला भी कैसा बिहेव करेगा बच्चों, एक convex lens की तरह बिहेव करेगा। और ये वाली जो कहानी है ये बिहेव करेगी एक concave lens की तरह। कैसे बिहेव करेगी my dear friends, concave lens की तरह बिहेव करेगी। तो कुल मिलाकर इस रिजल्ट में अगर आप एफ इक्विवेलेंट बनाना चाहते हैं, लेट अस सपोज दैट इसकी focal length को अगर आप यहां पर एफ कहते हैं तो इसकी focal length भी एफ होगी, और इसकी जो focal length है इसको आप नाम दे दीजिए कुछ भी एफ टू, आपको नहीं पता तो आपने उसको एफ टू बोल दिया या एफ प्राइम बोल दिया, बिकॉज जो focal length गिवन है, जो focal length गिवन है वो इक्वी convex lens की गिवन है बच्चों। जो यहां पर पानी भर देने से, वाटर फिल कर देने से ये जो आपका मटेरियल, ये जो आपका मटेरियल है ये एज अ क्या करेगा, एक lens की तरह बिहेव करेगा। और जब ये एक lens की तरह बिहेव करेगा तो मतलब यहां पर तीन lenses एक साथ कांटेक्ट में हो गए, एक convex, फिर concave, फिर वापस से convex. तो बड़ा मजेदार सवाल बनेगा। अब इसको देखिएगा जरा क्या आता है। कई सारे बच्चे, चंदन कुमार।
चंदन कुमार बोल रहा है डी, तो चंदन का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, सौरभ का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, आयुष एंड आप जो हैं शिक्षा, एक बार चेक करें बच्चा, सॉल्व करें फिर से। तो यहां पर आप लिखेंगे बच्चों one by F equivalent is equal to आपको लिखना पड़ेगा sir one divided by plus F minus आपको यहां पर लिखना पड़ेगा sir one divided by F two and plus आप यहां पर फिर से लिखेंगे बच्चों one divided by plus F. कुल मिलाकर रिजल्ट आ जा रहा है बच्चों प्लस का टू बाई एफ माइनस का one divided by F two. My target is to first calculate F two बच्चों। तो जब हम concave lens के लिए फॉर्मूले की बात करते हैं बच्चों, तो lens मेकर्स फॉर्मूला याद होना चाहिए। Which formula you should recall बच्चों? Lens मेकर्स फॉर्मूला, जिससे आपने पढ़ा था कि one by F is equal to क्या होता है, म्यू lens डिवाइडेड बाय क्या होता है आपका म्यू मीडिया माइनस वन, और इनटू में होता है बच्चों यहां पर आपका one by R one minus यहां पर होता है बच्चों one by R two. Let's calculate for the F two. तो यहां पर जब आप कैलकुलेट करेंगे वन बाय एफ टू बच्चों, तो lens के लिए रिफ्रेक्टिव इंडेक्स हो जाएगा वाटर का रिफ्रेक्टिव इंडेक्स फोर बाय थ्री, और यहां पर lens का सराउंडिंग मीडिया है वो एयर होगा बच्चों। यहां पर बच्चा कई बार यह सोचता है सर कि इसका रिफ्रेक्टिव इंडेक्स थ्री बाई टू है, इसका रिफ्रेक्टिव इंडेक्स थ्री बाई टू है, इस वाले का रिफ्रेक्टिव इंडेक्स फोर बाई थ्री है, तो सराउंडिंग मीडिया इस वाले बीच वाले lens के लिए सराउंडिंग मीडिया क्या कंसीडर कर लेता है, three by two, three by two. नहीं, सराउंडिंग मीडिया मतलब वो lens किस मीडिया में रखा हुआ है, तो concave lens के राइट साइड भी हवा है बच्चों और लेफ्ट साइड भी हवा है, इसलिए हो जाएगा four by three by one minus one. अच्छा, concave lens से तो यहां पर अगर आप बात करेंगे तो ये जो सरफेस है आपका, ये जो इसका जो आर रहेगा, इसका जो आर वन रहेगा बच्चों वो भी आर होगा, और ये वाला जो है ये भी आपका आर रेडियस का रहेगा। तो यहां पर आप बोलेंगे सर ये हो जाएगा माइनस का वन बाय are और ये माइनस अपनी जगह रहेगा, ये हो जाएगा प्लस का आर, मतलब this is also right that. अब इसे सॉल्व करते बच्चों, सो मैं यहां पर ऊपर कर दे रहा हूं one by F two is equal to ये हो जाएगा आपका वन बाई थ्री और ये हो जाएगा इनटू में माइनस टू बाई आर. कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस टू बाई आर. लेकिन सर सवाल ये आता है कि इस आर का वैल्यू क्या रखना है, सवाल ये आता है इस आर का वैल्यू क्या रखना है। तो अगर आप यहां पर ध्यान देंगे तो जो आपका आर है ना बच्चों, जो आपका आर है वो किसके बराबर हो जाएगा, R is actually equal to F हो जाएगा। सर कैसे R is equal to F हो जाएगा, क्योंकि जो इक्वी convex lens है अगर आप उसका lens मेकर फॉर्मूला लगाओगे तो यू कैन एग्जैक्टली रिलेट कि सर यहां पर जो आपका वन, अ, यहां पर जो आपका आर है वो एफ के बराबर होगा। ये मैं पहले भी पढ़ा चुका हूं। सो यहां पर आपका रिजल्ट आएगा बच्चों one by F two is equal to this is minus का two divided by three F. कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस का two divided by three F. अब आप यहां पर उठाकर पुट कर दें तो अगर आप यहां पर देखिए मैंने पहले से माइनस लगा दिया, मैंने पहले से माइनस लगा दिया तो फिर ये माइनस आप ध्यान नहीं रखोगे। और अगर आप यहां पर फॉर्मूला जो है वो प्लस वाला चल रहा है तो रिजल्ट आप रख दीजिए बच्चों प्लस का टू बाई एफ प्लस और यहां पर रिजल्ट आ जाएगा सर माइनस का, ये दिस इज आपका three by F. Two by F यहां पर आप कॉमन ले लीजिए, this comes out to be one minus one by three. So solve करेंगे बच्चों, दिस इज आपका two by F, that is ये हो जाएगा बच्चों आपका टू बाई थ्री सॉल्व करने पर पता चलेगा सर एफ इक्विवेलेंट का value comes out to be three F divided by four. कितना आ गया बच्चों? Three F divided by four. इस सवाल में मशक्कत क्या थी? इस सवाल में मशक्कत थी कि जो वाटर वाला concave lens है उसका focal length नहीं पता था, उसकी focal length के लिए radius of curvature निकालने थे, radius of curvature आपको निकालने थे convex lens की गिवन इंफॉर्मेशन से। समझ में आया कि नहीं आया? एवरीवन अंडरस्टूड? बहुत बढ़िया, अमेजिंग गाइस, अमेजिंग, बहुत बढ़िया। चलिए, तो that is the concept and that is the explanation बच्चों। R is equal to F कैसे हुआ है, तो आपको lens मेकर फॉर्मूला लगाना पड़ेगा किसके लिए, इक्वी convex lens के लिए, तो आपको आर का वैल्यू एफ के बराबर पता चल जाएगा। थोड़ा कैलकुलेटिव था लेकिन सवाल बहुत आसान था बच्चों, ये आपके प्रीवियस ईयर में आ चुका है, तो करेक्ट आंसर होगा यहां पर आपका थ्री एफ बाई फोर। ठीक है, अब अगला सवाल यहां पर पी इक्विवेलेंट पूछ लिया, अभी थोड़ी देर पहले हम सॉल्व कर चुके हैं, तो ये मैं आपको एज एन होमवर्क दे देता हूं, पी इक्विवेलेंट सॉल्व आप कर सकते हैं, या फिर अगर आप बोले भी तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले करके बताया था, पी इक्विवेलेंट होता है आपका यहां पर F one plus F two and whole divided by क्या हो जाएगा बच्चों आपका एफ वन इंटू में एफ टू। तो आप रिजल्ट यहां पर पुट अप करके देख सकते हैं बच्चों, that would be वो कितना हो जाएगा, तो यहां पर हो जाएगा सर आपका ten plus twenty, direct result अगर याद होगा तो ये हो जाएगा सर आपका टेन इंटू में ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा बच्चों आपका थर्टी डिवाइडेड बाय कितना था बोलेंगे सर टू हंड्रेड, कैंसिल आउट करेंगे। अच्छा, ये जो focal length है बच्चों, ये जो focal length है ये किसमें रख रहे हो आप, यहां पर सेंटीमीटर में रख रहे हो, तो that is comes out to be आपका थ्री डिवाइडेड बाय कितना twenty, so that is in the dioptre. Are you getting my point और नॉट एवरीवन? तो डायरेक्ट भी किया जा सकता है और आप तरीका यहां पर लगा सकते हैं। थोड़ा सा और अगर परेशान किया जाए आपको तो देखो परेशानी कहां पर होगी, अगर आपको focal lens दे दी जाए सीधे सीधे तो, तो आसान बहुत हो गया, लेकिन अगर focal lens नहीं गिवन होगी तो पहले focal length कैलकुलेट करना पड़ेगी। जैसे अगर मैं बात करूं कि सर ये टेन सेंटीमीटर और ये भी अगर टेन सेंटीमीटर है बच्चों और ये ग्लास से बना हुआ है, फिर कैलकुलेट करके बता देता हूं, लेकिन अगर इसके focal length की बात करोगे तो F is equal to ten centimetre आ जाएगा, F is equal to ten centimetre for sure आ जाएगा। लेकिन चलिए चेक कर लेते हैं। एफ वन फोर convex lens बच्चों, यहां पर मैं लिख रहा हूं फोर convex lens. पहले अगर हम यहां पर बात करें तो for convex lens you need to write sir one by F one is equal to, आप यहां पर लिखेंगे sir three by two minus one, ये हो जाएगा सर वन बाय प्लस का टेन माइनस ये हो जाएगा बच्चों वन बाय माइनस का ten. Are you getting my point और नॉट? डायरेक्ट कर रहा हूं, आर वन को मैंने लिखा है पॉजिटिव और are to को मैंने लिखा है नेगेटिव, और ये डायरेक्ट इसलिए कर पा रहा हूं क्योंकि आपको मैं प्रीवियस लेक्चर्स में आपको पढ़ा चुका हूं सारी बातें, प्रीवियस लेक्चर्स में एवरीथिंग we did बच्चों, ठीक है। तो ये हो जाएगा सर वन बाई टू, बचेगा केवल यहां पर सॉल्व होके, और ये बचेगा minus minus plus, this is आपका टू बाई टेन। अगर आप कैंसिल आउट करेंगे सो एफ वन का वैल्यू कितना आ गया बच्चों टेन सेंटीमीटर, मतलब वो आर के बराबर आ गया। तो पिछले वाले सवाल का एक्सप्लेनेशन यहां पर सॉल्व हो चुका है। सिमिलर टू दैट अगर आप यहां पर concave की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे बच्चों, similar to that if we deal about concave.
तो अगर आप concave lens के लिए बात करेंगे सो माय डियर फ्रेंड्स आपको लिखना पड़ेगा one by F two is equal to, उसका जो रेफ्रेक्टिव इंडेक्स है वो भी कितना है बच्चों आपका three by two minus one. लेकिन जब concave lens के लिए बात होगी so this will be the first surface and this will be the second surface. If we consider rays are directed from left to right, so my dear friends यहां पर जो पहला वाला सरफेस होगा उसका जो यहां पर आर है वो नेगेटिव होगा, फिर ये माइनस एज इट इज होगा, जो आपका are to है वो प्लस का ट्वेंटी हो जाएगा। इसका रेडियस आपको टेन दिया हुआ है और इसका radius of curvature आपको ट्वेंटी दिया हुआ है। अलग-अलग कहानी है तो बनानी पड़ेगी बच्चों। तो ये हो जाएगा आपका sir one by two and this will be, यहां पर आप एलसीएम लेंगे बच्चों ट्वेंटी, एलसीएम लेंगे ट्वेंटी, तो ये कितना हो जाएगा सर, दिस इज आपका माइनस का टू एंड प्लस का, सॉरी माइनस का वन है ना, माइनस का one. So that comes out to be कितना, तो आप यहां पर बोलेंगे सर ये रिजल्ट आ रहा है आपका माइनस का थ्री डिवाइडेड बाय फोर्टी, कितना आ जाएगा बच्चों माइनस का three divided by forty is equal to one by F two. Result जो भी आया आपका, फॉर्मूला आपको पता है sir one by F equivalent is equal to होता है आपका यहां पर one by F one plus one by F two. Result put करो, वन बाई एफ वन की जगह, वन बाई एफ वन की जगह आप रख दोगे बच्चों one divided by plus ten minus, यहां पर प्लस रखेंगे और इसकी जगह हो जाएगा बच्चों माइनस का थ्री डिवाइडेड बाय फोर्टी। एलसीएम ले लीजिए बच्चों चालीस का, चालीस का एलसीएम लिया, ये कितना हो जाएगा जी, <clears throat> कुछ गड़बड़ किया है क्या, something I did very wrong, forty B होगा, ओके ओके बी होगा, ठीक है। तो यहां पर मुझे लगता है कि दिस इज वन बाई टू और यहां पर ये वाला जो है माइनस का one by ten and this is आपका ये हो जाएगा सर माइनस फॉर्मूले का ट्वेंटी इज इन पॉजिटिव, तो एलसीएम मैंने यहां पर बच्चों ट्वेंटी लिया हुआ है, दिस इज माइनस का टू हो जाएगा सर, ये माइनस का वन होगा तो दिस इज माइनस थ्री और यहां पर ये फोर्टी है तो ये कितना हो जाएगा बच्चों फोर्टी इज द एलसीएम, तो ये हो जाएगा सर आपका four minus one, yes four minus sorry three होगा, सो फोर माइनस अगर थ्री होगा तो मतलब यहां पर कितना आ जा रहा है बच्चों फोर्टी, बट फोर्टी कैसा positive, so B is the correct answer बच्चों। तो ये तरीका होता है यार, ये तरीका होता है। बट अब अगर आप इस सवाल को जरा देखो तो है इसमें कुछ भी नहीं, लेकिन कैलकुलेशन थोड़ी ज्यादा है, क्योंकि यहां पर focal length के वैल्यू ना देकर आपको वैल्यूज किस बात की दे दी, आपको कर्वेचर जो है वो दे दिए गए, आर वन और are to की वैल्यूज दे दी गई, तो फिर यहां पर थोड़ा टफ किया जा सकता है, ठीक है, फिर थोड़ा टफ किया जा सकता है। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं, ठीक है, ये थोड़ा सा अलग तरीके से पूछा हुआ है। The a concave and a convex lenses are placed in contact, the ratio of their powers, the ratio of their powers मतलब P1 divided by P2 is equals to two by three। तो आप यहां पर क्या लिखेंगे भाई, आप P1 को लिखेंगे इस तरह से, P1 होगा बच्चों आपका यहां पर 100 डिवाइडेड बाय F1, भैया आपका P1 का वैल्यू होगा। P2 क्या होगा बच्चों आपका 100 डिवाइडेड बाय F2, ये आपका P2 होगा। चलो वैल्यूज अगर आप पुटअप करते हैं तो रेसिप्रोकल करके आपको पता चलेगा sir F2 divided by F1 का वैल्यू बेसिकली आपको टू बाई थ्री दिया, F2 divided by F1 का वैल्यू बेसिकली कितना दिया आपको टू बाई थ्री दिया हुआ है।
आपसे पूछा है, तो यहां पर देखो F1 होनी चाहिए 2 गुना और F3 होनी चाहिए 3 गुना। अब यहां पर मेरी बात को ध्यान से सुनना, ठीक है, यहां पर ध्यान से सुनना, मैं कुछ ऑप्शंस नलीफाई करने जा रहा हूं, कुछ ऑप्शंस यहां पर खत्म हो सकते हैं। तो अगर आप यहां पर देखते हैं तो एक बात स्पष्ट समझ में आ जाती है, the focal length of the lenses are a concave and convex lenses, concave and convex lenses, है ना। तो यहां पर जो सेकंड रिजल्ट है वो पॉजिटिव होना ही चाहिए। सेकंड रिजल्ट कैसा होना चाहिए बच्चों? पॉजिटिव, क्योंकि सेकंड वाला जो है वो convex lens होगा और फर्स्ट वाला कैसा होगा बच्चों? concave lens होगा। तो एक बात ऑप्शन देख के समझ में आ जाएगी कि सेकंड वाली focal length किसकी होनी चाहिए? convex की, मतलब सेकंड वाली focal length होनी चाहिए पॉजिटिव। अब जो है रेशियो देखो, अगर आप यहां पर देखें sir F two by F one is equal to two by three, मतलब जो भी आप यहां पर सिस्टम देख रहे हैं F2 होना चाहिए 2 गुना और F1 होना चाहिए बच्चों 3 गुना। अब इसमें अगर आप देखेंगे तो यहां पर ये दोनों में परफेक्टली सेटिस्फाई हो रहा है। ये 25 से 75 है, F1 3 गुना है, ये 5 तरी 15 है, ये 3 गुना है और ये दोनों यहां पर 2 गुना है। तो ए और बी में लड़ाई है। अब आप यहां पर डायरेक्ट नहीं चेक कर सकते, ए और बी में लड़ाई है बच्चों, ये डायरेक्ट नहीं कर सकते। तो क्या करेंगे इस सवाल में, इस सवाल में देखो ऐसे करना पड़ेगा, राइट। तो आपको पता है भाई पावर के रेशियो दिए, तो यहां पर अब ये भी बोल दिया गया equivalent focal length of the system is given. तो आप बोलेंगे सर जी कुल मिलाकर 1 by F equivalent is equal to क्या होता है, 1 बाई एफ वन प्लस आप यहां पर लिखेंगे 1 बाई एफ टू। चूंकि ये आपको दी हुई है सर कितनी, 30 सेंटीमीटर और कुछ नहीं कहा, मतलब पॉजिटिव ले लेंगे। और दूसरी बात यह कि जो 1 बाई एफ वन है, एफ वन कैसा बच्चों concave है, तो आप इसे रखेंगे सर ये माइनस का एफ वन होगा, फिर एफ टू आपका convex है इसलिए प्लस का एफ टू होगा। जब आप इस पूरे मसाले को सॉल्व करोगे you will get the result. Are getting my point और नॉट? एक रिलेशन यहां से आ जाएगी, एक रिलेशन यहां से आ जाएगी, दोनों मसालों को सॉल्व कर दो and get the result, right. So यहां से सिस्टम बड़ा आसान हो जाता है। अब आप चेक कर लेना ए आएगा या बी आएगा, ठीक है। तो दैट इज द कॉन्सेप्ट। लेकिन अब यहां पर क्या होता है सर, अभी तक जो हम lenses यहां पर रख रहे थे वो एक दूसरे के साथ कॉन्टेक्ट में थे, एक ऐसे कॉम्बिनेशन के बारे में बात कर रहे थे जहां पर lenses कॉन्टेक्ट में होंगे। लेकिन ऐसा भी तो पॉसिबल है, ऐसा भी तो पॉसिबल है। Yes, majority of people are saying A, मतलब ठीक है बच्चों आप अगर कैलकुलेट कर रहे हैं तो ए आपका आंसर आ रहा होगा, ठीक है जी। मैंने कैलकुलेशन नहीं करी क्योंकि I want to save the time बच्चों, यहां पर मैं टाइम सेव करना चाहता हूं। सवाल हमने सारे देख लिए हैं, हर तरह का हमने वेरिएशन यहां पर कवर कर लिया। अब बात हो रही है बच्चों की lenses का कांटेक्ट हो लेकिन कांटेक्ट में ना हो lenses, उनके बीच में एक पर्टिकुलर गैप हो, तो फिर कैसे करना है। तो पहले यहां पर देखो, सपोज अगर यहां पर कोई एक ऑब्जेक्ट है, यहां पर अगर कोई आपका एक ऑब्जेक्ट है जिसकी इमेज इसके राइट साइड बन रही है, तो उस केस में आप यहां पर देखेंगे अगर ये lens नहीं होता तो ये यहां पर जाना चाहिए था रे बच्चों, मतलब इसको मैं क्या नाम दूंगा, इसको मैंने नाम दिया बच्चों extended, extended incident ray my dear friends. ये क्या कही जाएगी, एक्सटेंडेड इंसिडेंट रे कही जाएगी, और ये वाली रे को कहा जाएगा रिफ्लेक्टेड रे। तो एक्सटेंडेड इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में यहां पर क्या होगा, एक एंगल होगा जिसे आप क्या बोलेंगे सर, तो ये हो जाएगा सर आपका दैट इज व्हाट, तो हम इसे कहेंगे सर, एक minute, this is the delta angle of deviation, कितने एंगल से यहां पर डेविएट हुई है। अब अगर आप इस डेविएशन को देखेंगे तो वी कैन राइट सिंपली बच्चों, sum of two interior angles is equal to third exterior angle. तो आप बोलेंगे sir alpha plus beta is equal to delta. Alpha और बीटा को लिखा जा सकता है। अगर आप यहां पर टेन थीटा का रूल लगाएंगे बच्चों, अगर आप यहां पर टेन थीटा लगाएंगे तो वी कैन राइट रियली कि sir tan alpha is equal to H divided by OP, और वी कैन राइट बच्चों आपका यहां पर tan beta is equal to H divided by OI. लेकिन इसी को नियरली इक्वल टू हम अल्फा बोल सकते हैं बच्चों, इसी को हम नियरली इक्वल टू बीटा बोल सकते हैं, because we are considering this lens of very small aperture बच्चों, राइट जी, बहुत बढ़िया। सो यहां पर अगर आप देखें तो sir this is nearly equal to alpha, this is nearly equal to beta, तो अल्फा की जगह एच बाई ओपी और ये हो जाएगा बच्चों एच बाई आईपी। वैल्यूज अगर आप यहां पर देखेंगे, OP is the object distance that is minus U और आईपी आपका इमेज डिस्टेंस होगा that is by plus V. Solve किया बच्चों यहां पर तो ये जो वैल्यू है one by V minus one by U, ये क्या होता है बच्चों आपका वन बाई एफ होता है। ये पूरा मसाला किसके बराबर हो जाएगा, so this whole thing is equal equal to one by F. तो यहां से अगर आप देखते हैं तो डेल्टा इज इक्वल टू कितना आ जाता है बच्चों आपका एच बाई एफ। तो height of the point where incident ray strike above the centre P, P के ऊपर जहां पर रे स्ट्राइक करी उस हाइट को हम एच कहते हैं बच्चों। अब आगे चलते हैं, इसको समझते हैं। जब दो lenses यहां पर होंगे, जब दो lenses यहां पर होंगे तो एक lens के लिए हाइट एच वन हो गई, दूसरे lens के लिए जहां पर रे स्ट्राइक करे, करेगी वहां पर हो गई बच्चों एच टू। अगर ये आपका क्लॉकवाइज है तो ये वाला एंगल भी आपका कैसा हुआ बच्चों, क्लॉकवाइज हुआ। तो डेल्टा वन का वैल्यू तो हो जाएगा बच्चों H one by F one. कैसे, इसको समझिए। तो ये तो हो जाएगा सर आपका यहां पर delta one is the deviation produced by lens one, तो ये हो जाएगा H one divided by F one. अभी प्रूव किया, अभी प्रूव किया किसी भी lens का डेविएशन क्या होगा बच्चों, delta is equal to H by F. तो अगर यहां पर lens वन है, इसको हम अगर नाम दे रहे बच्चों this is my lens number one, तो that would be delta one is equal to H one by F two, H one by F one. और यहां पर ये वाला जो है this is my lens number two, तो इसको हम बोलेंगे बच्चों डेल्टा टू, जो कि एच टू बाई एफ टू होगा। लेकिन थोड़ा सा अगर हम आगे चल के कैलकुलेशंस करते हैं तो हमें समझ में आएगा। देखो यहां पर आपने क्या लिखा बच्चों, ये डेल्टा होगा, ये टोटल डेल्टा होगा, जो क्या होगा टोटल डेल्टा मतलब टोटल इंसिडेंट रे। ये वाली जो रे है इसको हम कहेंगे बच्चों एक्सटेंडेड इंसिडेंट रे, ये है आपकी एक्सटेंडेड इंसिडेंट रे बच्चों। और ये जो आपकी है दिस इज आपकी, इसे हम कहेंगे sir this is my final refracted ray. तो एक्सटेंडेड इंसिडेंट रे और फाइनल रिफ्रैक्टेड रे के बीच में जो एंगल है that is your total angle of deviation. हालांकि ये डेरिवेशन आपके बहुत ज्यादा काम का नहीं है, लेकिन एक जो रिजल्ट आता है उस रिजल्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और कई सारे साथी जो भी ट्वेल्थ बोर्ड में हैं उनके लिए मदद भी साबित हो जाएगा बच्चों, राइट जी। तो टोटल जो डेल्टा होगा दैट इज आपका H one divided by F equivalent. ये कैसे, ये जो दोनों lenses है बच्चों, जो आपका lens L1 है और जो आपका lens L2 है, इनके कॉम्बिनेशन के बराबर एक lens यहां पर हो सकता है जो कि डैश डैश से शो किया गया है। इसकी जो focal length होगी वो इफेक्टिव focal length होगी बच्चों। और यहां पर अगर आप हाइट की बात करेंगे तो अगर ये हाइट आपका एच है तो ये हाइट भी आपका H1 होगा बच्चों। That is why total delta को लिखा है H1 divided by F equivalent. But delta is equal to delta 1 plus delta 2, तो डेल्टा की जगह लिखेंगे sir H1 by F equivalent, ठीक है, फिर H1 by F1 plus H2 by F2। ये सारा मसाला सॉल्व किया, साथ ही साथ हमने डेल्टा 1 का वैल्यू कैलकुलेट किया यहां से, डेल्टा 1 का वैल्यू हमने कैलकुलेट किया यहां से। अब इसको ध्यान रखना, ये कैसे, एक छोटा सा ट्रायंगल आपको नजर आ रहा होगा बच्चों, यहां से लगाकर यहां से लगाकर यहां तक, ये जो हाइट है ना, दिस इज टोटल H1, ये टोटल आपका H2, तो ये बची हुई हाइट आपको H1 माइनस H2 मिलेगी। मतलब एक ऐसा ट्रायंगल आपको नजर आ रहा है, एक ऐसा ट्रायंगल आपको नजर आ रहा है बच्चों जिसमें ये वाला हाइट क्या होगा, H1 माइनस H2 होगा, और ये वाला ये वाला डिस्टेंस आपका D होगा, एंड बच्चों दिस इज आपका डेल्टा। तो यहां पर इस ट्रायंगल में अगर आप 10 डेल्टा लगाओगे तो 10 डेल्टा 1, 10 डेल्टा 1 इज इक्वल टू क्या होगा बच्चों आपका H1 minus H2 divided by D। जब हम सारी चीजों को रख के सॉल्व कर रहे हैं वैल्यूज में, मैं फिर से कह रहा हूं एक बात, मैं फिर से एक बात बोल रहा हूं और उसे सुनिएगा, ये डेरिवेशन आपको याद नहीं रखना है। फाइनल रिजल्ट जो बनता है ना, वो मैं समझाऊंगा कि वो फाइनल रिजल्ट क्या है और उसे आपको कैसे इनकलकेट करना है बच्चों। तो यहां पर चूंकि जो डेल्टा 1 है उसको मैं H1 बाई F1 लिख सकता हूं, और यहां पर एंगल बहुत छोटा होने के कारण 10 की पिक्चर को हमने खत्म कर दिया। So this is nearly equal to delta 1 होगा बच्चों, और डेल्टा 1 का वैल्यू हमें पता है H1 बाई F1 होगा, इसलिए H1 बाई F1 into में D is equal to H1 minus H2। तो यहां से आपने H2 का वैल्यू निकाल लिया। H2 का वैल्यू निकालने के बाद में जब आप रिजल्ट पुट करेंगे इस वाले फॉर्मूले में बच्चों, इस फॉर्मूले में H2 की जगह रिजल्ट पुट करेंगे, इस फॉर्मूले में H2 का ये वाला रिजल्ट पुट करेंगे बच्चों, तो H1 के टर्म में सारा रिजल्ट आ जाएगा। और जब आप फाइनली सॉल्व करेंगे तो 1 by F equivalent is equal to 1 by F1 plus 1 by F2 minus D divided by F1 into F2। आपने ये सॉल्व किया होगा, इसी फॉर्मूले को अगर मैं ऐसे लिखूं तो आप लोगों ने ऐसे कईयों ने देखा होगा कि P equivalent is equal to ऐसा होता है बच्चों, P1 plus P2 minus ये होता है बच्चों आपका D इंटू में आप बोलते हैं सर यहां पर P1 इंटू में P2, that is the concept. तो ये कहां से आया, ये डेरिवेशन करा दिया बच्चों। आप यहां पर इस x की वैल्यू भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि ये कितने डिस्टेंस पर रखना चाहिए। So this is what we call बच्चों x। हालांकि एक बात बता दे रहा हूं, आज से पहले, आज से पहले कभी भी ऐसा सवाल नहीं आया है as far as our NEET concern, लेकिन नहीं आया का मतलब ये नहीं है बच्चों कि आगे भी नहीं आए। तो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है हर एक कॉन्सेप्ट को समझना और इसे कवर करना, ठीक है जी। तो यहां पर x का वैल्यू अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो वो कितना होगा, तो x का वैल्यू कैलकुलेट करने पर आता है बच्चों D into में F effective divided by F1। Calculation आप थोड़ी सी करके देख लीजिएगा, स्टैंडर्ड रिजल्ट्स हैं। यहां पर ये आपको पता है कि सर इस वाली वैल्यू को हम डेल्टा कहेंगे, ये वाला वैल्यू क्या होगा बच्चों आपका डेल्टा, ये वाला रिजल्ट क्या होगा आपका H1 माइनस H2 होगा। तो सिमिलर ज्योमेट्री आप अगर लगाएंगे बच्चों तो आप यहां पर लिखेंगे कि sir tan delta is equal to H1 minus H2 and divided by आपका एक्स होगा। आप इसे लिख सकते हैं sir delta is equal to H1 minus H2 divided by आप यहां पर एक्स बोलेंगे। H1 माइनस H2 का वैल्यू, H1 माइनस H2 का वैल्यू, H1 माइनस H2 का वैल्यू हमने निकाला है बच्चों d इंटू में H1 डिवाइडेड बाय F1, और जब हम सारा मसाला रख के सॉल्व करेंगे तो रिजल्ट हमारे पास बन सकता है। कैसे वो बता देता हूं। तो डेल्टा हमने पढ़ा था सर, डेल्टा हमने पढ़ा था बच्चों H1 divided by H1 divided by F effective होगा। H1 डिवाइडेड बाय क्या होगा बच्चों, F इफेक्टिव होगा। एवरीवन एक्स वाला बता रहा हूं बच्चों, बेदा एक्स वाला बता रहा हूं बच्चों। डेल्टा इज इक्वल टू होगा H1 divided by F effective, ये हमने पढ़ा था। दूसरी बात आप यहां पर देखेंगे सर H1 माइनस जो आपका H2 है इसका रिजल्ट था सर डेल्टा इंटू में, डेल्टा इंटू में H1 डिवाइडेड बाय F1। चलिए पीछे ले जाके समझा देता हूं। देखो यहां पर D इंटू में H1 बाय F1, सॉरी डेल्टा नहीं, ये D होगा, माय मिस्टेक, ये होगा बच्चों H1 माइनस H2 का वैल्यू कितना, D इंटू में दिस पुट करते हैं तो डेल्टा की जगह आप रखोगे sir H1 divided by F equivalent is equals to, ये हो जाएगा H1 माइनस H2 की जगह D इंटू में आप बोलेंगे sir H1 and whole divided by आपका F1 इंटू में आप बोलेंगे बच्चों X। H1 से H1 कैंसिल आउट कर दीजिए तो X का वैल्यू देखो सॉल्व करोगे तो X का वैल्यू यही आया ना, सॉल्व करोगे तो x का वैल्यू यही आया। ये पूरा डेरिवेशन है माय डियर फ्रेंड्स, इस डेरिवेशन की आपको जरूरत नहीं है लेकिन इसके फंडों की बहुत जरूरत पड़ेगी। राइट मेघना, definitely you can, मेघना definitely you can, you just need to stay ahead with us, right. पूरी टीम के साथ अगर आप रहती हैं तो आप डेफिनेटली वो स्कोर कर सकती हैं जो आप यहां पर पूछ रहे हैं। जो बच्चा अभी से स्टार्ट कर रहा है, अभी से भी अगर स्टार्ट कर रहा है और अगर वो क्रैश कोर्स के साथ मैचअप कर लेता अपनी फ्रीक्वेंसी को, अगर वो बताई गई सारी बातों को फॉलो करता है तो वो एक बहुत अच्छी रैंक स्कोर कर सकता है। ठीक है, just, just you need to contact us guys, just you need to contact us. चलिए, तो यहां पर सारा मसाला जो मैंने अभी आपको पढ़ाया वो सब कुछ लिखा हुआ है ताकि एक बार आप गो थ्रू कर लीजिए। अब बात करते हैं बच्चों cutting of lenses, cutting of lenses. अब मैं यहां पर कुछ बातें लिख रहा हूं, ठीक है। नीट की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट किसके लिए बच्चों, तो आप यहां पर बोलेंगे सर फॉर नीट 2020, नीट 2020 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये, पहली बात, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है? क्योंकि ये बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट होगा और छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट पर बेस्ड सवाल आ जाते हैं, तो कॉन्सेप्चुअल एंड ट्रिकी। अब देखिए जरा कैसे, आपके पास lens है और उस lens को हमें कट करना है बच्चों, तो कट करो तो दो तरह से कट किया जा सकता है। एक तो हम प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग कट कर सकते हैं और हम एक ऑप्टिकल एक्सिस के अलोंग कट कर सकते हैं। पहला केस हमने लिया है, we have cut this lens along principal axis, ऊपर से कट करके नीचे कट करके ऐसे दिखाया बच्चों। अब मुझे एक बात बताइए, अगर मैं focal length के फॉर्मूले की बात करता हूं, lens मेकर्स फॉर्मूला, कौन सा फॉर्मूला बच्चों? Lens makers formula that I have. So अगर मैं lens मेकर्स फॉर्मूला की बात करता हूं, so 1 by F is equal to होता है बच्चों म्यू माइनस वन, यहां पर होता है बच्चों 1 by R one minus one by R two. Now अगर आप एफ को चेंज करना चाहते हो, टू चेंज this F बच्चों, you really need to change this mu. Either you need to change the mu or you need to change the radii of curvatures. तो यहां पर समझ में यह आता है कि when you cut along this, जब आपने प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग कट किया तो न तो आपको म्यू चेंज हुआ, म्यू कैसा है बच्चों, कांस्टेंट है, कट करने से म्यू थोड़ी ना बदलेगा। साथ ही साथ आप देखते हैं तो सर आपका R1 और R2 ये दोनों भी कांस्टेंट है, तो ना तो म्यू बदला, ना R1 बदला, ना R2 बदला, क्योंकि इस वाले सरफेस का भी क्या है बच्चों R1 है, इस वाले सरफेस के लिए भी क्या R2, तो इसका focal length क्या होगा, एफ होगा, इसका focal length भी क्या होगा, एफ होगा। तो जो आप focal length यहां पर पूछ रहे हो कि नया focal length क्या होगा, तो नो वेरिएशन, यहां पर focal length नहीं बदलेगा, focal length बदलने वाला नहीं है। ऑल्दो इंटेंसिटी कम हो जाएगी बच्चों, जो इमेज बनेगी उस इमेज का इंटेंसिटी कम हो जाएगा, क्योंकि यहां पर आपने lens को कट कर दिया है, हाफ कर दिया है, तो area which is used to converge the rays वो कम हो गया बच्चों। और मैंने आपसे बोला था कि intensity is directly proportional to the area, तो वो बात यहां पर आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, नो चेंज। दूसरी बात, तो यहां पर लिखा है बच्चों सेम एफ होगा, एफ क्या होगा आपका, सेम होगा, लेकिन intensity of image decreases by half. Why it is decreases by half? Because आपको यह समझाया गया था लेक्चर में कि जो सर इंटेंसिटी होगा, intensity of image, intensity of image is क्या होता है, directly proportional to area, directly proportional to the area exposed of the lens to the rays बच्चों। तो अगर एरिया हाफ हो गया तो इंटेंसिटी भी हाफ हो जाएगी। लेकिन अगर हम केस 2 की बात करते हैं जिसमें हम कट कहां पर करते हैं बच्चों, perpendicular to the principal axis, और वी कैन राइट बच्चों अलोंग ऑप्टिकल एक्सिस। क्या लिख देता हूं इसी को मैं, अलोंग ऑप्टिकल एक्सिस। कई बार ऐसे लिखा जाता है तो थोड़ा सा समझना पड़ेगा। इधर we cut perpendicular to the principal axis और अलोंग ऑप्टिकल एक्सिस, बात दोनों सेम है। जब आपने इसको कट करी तो क्या चेंजेस आएंगे सर? इसका रेडियस R1 था, लेकिन जब आपने यहां पर कट किया तो ये वाला जो रेडियस है बच्चों, ये वाला रेडियस क्या हो गया, इंफिनिटी हो गया। तो ये तो आपका R1 है, लेकिन ये इंफिनिटी हो गया। ये तो आपका क्या है बच्चों, इंफिनिटी हो गया, लेकिन ये आपका R2 अभी भी वैसा ही है। सो द थिंग इज, यहां पर दोनों radii of curvature R R थे, यहां पर एक आर है बच्चों, एक इंफिनिटी हो गया। सवाल समझाता हूं, ऐसे ध्यान से देखना। सपोज अगर मैंने R1 is equal to R ले लिया, सपोज मैंने R2 is equal to R ले लिया, तो पहले मैं एफ कैलकुलेट करता हूं। So 1 by F is equal to this is mu minus 1, ये हो जाएगा बच्चों 1 बाय पॉजिटिव आर माइनस ये हो जाएगा बच्चों 1 बाय माइनस आर। सो जब आप यहां पर पुट करेंगे तो you can solve this, this is ये हो जाएगा mu minus 1 and that would be 2 divided by R. तो यहां पर आप देखेंगे बच्चों एफ का वैल्यू कितना आ जाएगा, तो एफ का वैल्यू हो जाता है sir R divided by 2 mu minus 1। लेकिन एक बात और सुनना, जब आपने यहां पर कट किया along optical axis my dear friends, तो एक आपका radius of curvature infinity हो चुका है। तो जब आप यहां पर वैल्यू लिखेंगे 1 बाई एफ वन के लिए, that is 1 by F prime, तो म्यू माइनस 1 का पिक्चर एज इट इज रहेगा। यहां पर 1 बाई जो आर वन है वो तो आपका पॉजिटिव आर रहेगा, लेकिन दूसरा वाला हो जाएगा इंफिनिटी। 1 बाई इंफिनिटी होता है 0। सो जब आप इस रिजल्ट को सॉल्व करोगे तो यह आएगा बच्चों आपका r divided by mu minus 1। You can think that कि सर इस रिजल्ट में और इस रिजल्ट में एक 2 के फैक्टर का डिफरेंस है। तो जब हम इन दोनों को कंपेयर करते हैं तो आई कैन क्लियरली डिफरेंशिएट कि सर एफ प्राइम का value twice times of F हो जाएगा बच्चों। एफ प्राइम का वैल्यू कितना हो जाएगा, ट्वाइस टाइम्स ऑफ यहां पर एफ हो जाएगा। तो पहले वाली focal length का डबल focal length यहां पर हो जा रहा है, मतलब पावर हाफ हो जाएंगे बच्चों। पावर क्या हो जाएंगे, हाफ हो जाएंगे। तो हाफ lenses अगर है तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों आपका 2एफ हो जाएगा। और अगर ये 2एफ हो गया तो आप यहां पर समझ लीजिए सॉल्व करके बताया गया है। वैसे भी अगर आप यहां पर देखें तो एक और तरीका बता दिया कॉम्बिनेशन वाले तरीके से, मैंने स्टैंडर्ड मेथड से बताया, एक कॉम्बिनेशन वाला तरीका भी है बच्चों जिससे पता चल जाएगा। 1 by F is equal to 1 by F prime plus 1 by F prime, दोनों को जब आप सॉल्व करेंगे तो रिजल्ट आ जाएगा बच्चों आपका यहां पर कितना, तो आप बोलेंगे sir F prime is equal to 2 F. अगर ऐसा है तो पावर क्या होगा, इसका पावर हो जाएगा बच्चों P one is equal to P by two, original का पावर 2, और इसका भी क्या हो जाएगा बच्चों P two is equal this is आपका दिस। पावर क्या होता है, पावर होता है कन्वर्जिंग पावर बच्चों, मतलब कि lens पर जब आप रेज इंसिडेंट करते हैं वो कहां पर जाकर कन्वर्ज होगी, उसके पावर को हम बोलते हैं। ठीक है एवरीवन, समझ में आया कि नहीं आया? बहुत बढ़िया, एवरीवन अंडरस्टूड। चलिए, तो अगर आपके पास टोटल lens था तो वो यहां कन्वर्ज हो रहा है एफ पर बच्चों, लेकिन अगर आपने lens को हाफ किया वो 2एफ पर कन्वर्ज होगा। अगर यहां पर आपने कन्वर्ज किया तो ये एफ पर कन्वर्ज हो रहा है, lens को हाफ कर दिया, ये 2एफ पर जाकर कन्वर्ज होगा। पावर यहां पर lenses के क्या हो जाएंगे बच्चों, तो हाफ हो जाएंगे। Please be careful while dealing with this, क्योंकि ये सवाल बहुत जगह आते हैं। अब यहां पर देखिए यार जरा, lenses का कॉम्बिनेशन है भाई, इसकी focal length कितनी है सर, तो इसकी focal length आप बोलेंगे सर एफ प्राइम जो कि 2एफ होता है बच्चों, है ना जी, अगर इसकी focal length एफ है तो। और अगर इसकी focal length की बात करोगे तो ये भी 2एफ होगा, इसकी focal length भी 2एफ होगी, इसकी focal length भी 2एफ होगी।
चूंकि इसकी focal length अगर f है, इन दोनों का 2f अलग से है, एज अ कॉम्बिनेशन अगर आप देखोगे तो focal length क्या आएगी बच्चों, f आएगी। और इनकी भी अगर एज अ कॉम्बिनेशन देखोगे तो focal length क्या आएगी, f आएगी। Are you getting my point और नॉट? कॉम्बिनेशन में क्या होगा, 1 by this focal length plus 1 by this focal length ना, तो 1 by two F plus 1 by two F, two by two F, two से टू कैंसिल एफ आएगा, टू से टू कैंसिल एफ आएगा। तो अगर इनमें देखें हम तो सारे के सारे जो lenses है उनकी focal length किसके बराबर होगी बच्चों, 20 सेंटीमीटर। मतलब तीनों ही केसेस में focal length यहां पर 20 सेंटीमीटर होगा। Are you getting my point और नॉट एवरीवन? समझ में आया सब लोगों को? ठीक है, मैंने एक वाले के लिए करके बताया है। कोई बच्चा बोल रहा है कि सर इस प्रीवियस वाले में यहां पर अगर आपको कैलकुलेट करना हो, राइट, अगर आप इसके लिए कैलकुलेट करके बताएंगे इस वाले के लिए, तो भैया मैं आर वन को इंफिनिटी रखूंगा और are to को मैं आर रखूंगा, सवाल सेम ही होगा, रिजल्ट सेम आएगा, इसलिए मैंने आपको अलग से कैलकुलेट करके नहीं बताया है। इतनी सी बात तो समझ ही रहे हो ना यार। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर बोल दिया, सवाल पढ़ो जरा। An equiconvex lens is cut into two halves along XOX and YOY। चलो एक आपका कट किया बच्चों अलोंग प्रिंसिपल एक्सिस और एक कट किया बच्चों अलोंग आपका optical axis, as shown in the figure. Let F, F prime and F double prime be the focal length of the complete lens. Okay ji, complete lens का focal length कितना है बच्चों, F है। अगर आपने कट किया इन केस 1, मतलब अगर आपने कट किया XOX के अलोंग, मतलब अगर आपने कट किया प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग, तो focal length आपका क्या है बच्चों, एफ प्राइम है। और अगर आपने कट किया वाई वाई के अलोंग, तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, एफ डबल प्राइम। अब एक बात स्पष्ट है यार, केस 1 के लिए ये जो आपने कैलकुलेशन करी ना बच्चों, केस, केस 1 के लिए, तो एफ प्राइम का वैल्यू एफ होगा, और जो आपका केस 2 है ना उसके लिए मैं लिख देता हूं यहां पर देखो ये टू एफ के बराबर होगा। तो चेक कर लेते हैं रिजल्ट जरा, इनमें से कौन सा वैलिड होगा। तो F prime is equal to F होगा बच्चों, और एफ डबल प्राइम का वैल्यू टू एफ के बराबर हो जाएगा। सो ऑप्शन डी मैच कर रहा है। ये नीट प्रीवियस ईयर का सवाल है, this is the NEET previous year question. F prime two F नहीं होगा, एफ डबल प्राइम एफ नहीं होगा बच्चों। क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ना और फिर आंसर टेक करना, अदरवाइज गलती होने के चांसेस बन सकते हैं। ठीक है, लैंग्वेज में कंफ्यूज करने की कोशिश की जा रही है आपको यहां पर। चलिए, तो दैट इज द थिंग बच्चों कि ये कैसे करना था। अब यहां पर है ना, बड़ी सिंपल सी बात थी। अब फटाफट से देख लेते बच्चों silvering of lenses, silvering of lenses है ना। तो अगर हम यहां पर सिल्वरिंग ऑफ lenses की बात करते हैं, अगर आपको combination of lenses समझ में आया तो सिल्वरिंग ऑफ lenses अपने आप समझ में आ जाएगा। ध्यान से देखना, पहला केस यहां पर बनता है बच्चों, first and very important case is plano convex lens silvered at plane surface. Plano convex मतलब एक सरफेस प्लेन है और उसका प्लेन वाला सरफेस सिल्वर्ड है बच्चों। तो यहां पर क्या होगा, तीन ऑप्टिकल एलिमेंट्स आपको अलग-अलग यहां पर मिलेंगे। पहले रिफ्लेक्शन होगा, फिर रिफ्लेक्शन होगा, फिर वापस रिफ्रैक्शन होगा। तो तीन पिक्चर एक साथ अगर आपको यहां पर करनी है तो मैं आपको एक सा, सादा सा तरीका समझाता हूं।
अगर हम यहां पर combination of lenses वाला कॉन्सेप्ट अगर क्लब कर दें तो इक्विवेलेंट focal length क्या होगा बच्चों? 1 by F is equal to 1 by F one plus 1 by F M plus 1 by F L. F L F L है, ठीक है, 1 by F L plus 1 by F M plus 1 by F L, मतलब ये हो जाएगा बच्चों 2 by F L plus 1 by F M. अब यहां पर नेगेटिव और पॉजिटिव वाले कॉन्सेप्ट पर मत जाइएगा, अलग-अलग किताबों में कईयों में कई सारी चीजें लिखी हुई है, मैं आपको सीधे-सीधे शब्दों में समझाने की कोशिश कर रहा हूं, इसको ध्यान से सुनिएगा। तो जो एफ वन है, मतलब जो एफ एल है, जो lens की focal length है, उसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं बच्चों। 1 by F L is equal to mu minus one. पहला वाला जो रेडियस है वो तो आर है, लेकिन इसका रेडियस क्या हो जाएगा बच्चों? इंफिनिटी। तो 1 by R minus 1 by infinity ये हो जाएगा 0। सॉल्व करने पर रिजल्ट आएगा mu minus 1 divided by R. जो आपका मिरर है, चूंकि वो प्लेन मिरर है, ये कैसा मिरर है बच्चों? ये मिरर आपका बना प्लेन मिरर, और प्लेन मिरर का जो focal length होता है वो अपने आप में इंफिनिटी होता है, ये हम सभी लोग जानते हैं। प्लेन मिरर का focal length क्या होता है? इंफिनिटी, इसलिए एफएम को रख दिया इंफिनिटी। तो टोटल focal length की अगर आप बात करोगे तो 1 by F is equal to ये हो जाएगा सर आपका 2 divided by 1 by F L. 1 by F L की जगह क्या रख दोगे बच्चों? तो mu minus 1 divided by आप रखोगे सर आर, और यहां पर ये जो वैल्यू है तो ये हो जाएगा सर प्लस आपका 1 divided by infinity and that comes out to be 0। तो एफ का रिजल्ट आ जाएगा बच्चों आपका R divided by 2 mu minus 1। R divided by क्या हो जाएगा बच्चों? 2 म्यू माइनस 1। ये आएगा रिजल्ट आपके पास positive. But the thing is, अब आपको मैं एक बात समझाता हूं कि ये जो सिस्टम आपके पास बना है, this system will behave like a concave mirror बच्चों। कैसा बिहेव करेगा? एक concave मिरर की तरह बिहेव करेगा। तो जो भी रिजल्ट आप यहां पर ऑब्टेन करेंगे उस रिजल्ट की जो focal length आएगी उस focal length को नेगेटिव रखोगे, बस इतना सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है जी। तो जब भी आपका सिल्वरिंग का कॉन्सेप्ट आएगा उन एलिमेंट्स को आप अलग-अलग कर दीजिए, कॉम्बिनेशन वाला फॉर्मूला लगा दीजिए और आप एंजॉय करिए। जैसे एक और एग्जांपल लीजिए, plano convex lens silvered at concave surface, convex surface बच्चों, प्लेनो कॉन्वेक्स था और किसको सिल्वर्ड कर दिया? कॉन्वेक्स को सिल्वर्ड किया। रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन होगा, रिफ्लेक्शन होगा, रिफ्रैक्शन होगा। अब यहां पर अगर आप ध्यान से सुनते हैं सर तो 1 by F is equal to 1 by F L plus 1 by F M plus 1 by F L, मतलब वही हो जाएगा sir 2 by F L plus 1 by F M. तो जब आप यहां पर एफ एल की बात करते हो बच्चों तो 1 बाई एफ एल तो सेम कहानी हो जाएगी, लेकिन अब इस सेम कहानी में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस है कि सर इस बार यहां पर जो आपका आर वन है वो इंफिनिटी है और जो आपका are to है वो यहां पर आर के बराबर है। तो जब आप यहां पर चेक करते हैं तो 1 बाई इंफिनिटी ये हो जाएगा sir 0 minus minus plus 1 by R हो जाएगा बच्चों। So this comes out to be mu minus 1। लेकिन एफ एम की जब आप बात करते हैं, एफएम की जब आप बात करते हैं तो कितना पोर्शन भाई, जितना यहां पर आपका radius of curvature lens का था, जितना radius of curvature lens का था उतना ही तो आपने सिल्वर्ड किया, उतना ही तो आपने सिल्वर्ड किया। मतलब इस मिरर का radius of curvature क्या होगा बच्चों, आर के बराबर। तो आप एफएम को क्या बोलेंगे बच्चों, आर बाई टू। ये तो हमें पता ही है ना कि किसी भी मिरर का focal length कहां पर होता है बच्चों, radius of curvature के बाई टू पर होता है। तो यहां पर my dear friends FM का वैल्यू आर बाई टू हो जाएगा। फॉर्मूला आपके पास था, क्या फॉर्मूला था? फॉर्मूला था sir one by F equivalent is equal to, यहां पर आप लिखेंगे sir one by F M plus आप लिखेंगे बच्चों two divided by F L. तो वैल्यूज पुट अप कर दो, टू वन बाई एफ एल की जगह, वन बाई एफ एल की जगह I can put mu minus one divided by R, mu minus one divided by R, और एफ एम की जगह one by F M, F M की जगह आर बाई टू रखेंगे, हो जाएगा बच्चों टू बाई आर. सो आप यहां से टू बाई आर को कॉमन लेके जब कैलकुलेट करोगे तो this comes out to be two mu by R बच्चों। तो ये एफ का वैल्यू कैसा आता है, पॉजिटिव। लेकिन, लेकिन ध्यान से सुनना, ये भी कैसे बिहेव करेगा बच्चों, तो नेट जो है ये वाला, इसको मैं लिख दे रहा हूं यहां पर। सो ये करेगा आपका बिहेव एज concave मिरर। कैसा बिहेव करेगा बच्चों, behave as concave mirror. Are you getting my point और नॉट? रटना नहीं सिखा रहा हूं बच्चों, कई किताबों में लिखा हुआ है कि this plus और ये माइनस, लेकिन वो कैसे आ रहा है कोई क्लू नहीं है। तो मैं यहां पर इसको कॉम्बिनेशन की मदद से सिखा रहा हूं कि one by F M plus one by F L plus one by F L अगर हम यहां पर करते चले तो रिजल्ट हमारे हाथ में होगा, राइट जी। तो आपसे अलविदा लेता हूं, कुछ सवाल एक आपका क्वेश्चन आपको होमवर्क में देके, और सिमिलर टू दैट आप यहां पर सिल्वरिंग ऑफ lens में इक्वी convex lens के कॉन्सेप्ट को भी समझ सकते हैं बच्चों। तो ये थोड़ा सा आप रीड करके आइएगा, नेक्स्ट क्लास में हम इसको डिस्कस करेंगे। ये भी आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। And, uh, this is also homework, ये भी आप होमवर्क में ले लीजिए, ये भी आप होमवर्क में ले लीजिए बच्चों। This is also an homework, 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 ठीक है। कोई भी चीज अगर यहां पर मैं अभी होमवर्क में दे रहा हूं, if you discuss in the next class, otherwise will discuss in the आपका, अ, जो क्विज होगा उसमें डिस्कस कर लेंगे बच्चों। तो यहां पर देखिए एक जनरल इंफॉर्मेशन, ढेर सारी चीजें यहां पर आपके लिए अवेलेबल है बच्चों। प्लस पर खजाना है, अगर आप अपनी रैंक को बूस्ट करना चाहते हैं तो you can join the crash course for the six month guys. अगर आप इस सिक्स मंथ के सब्सक्रिप्शन को लेकर आप अगर कोड यूज करते हैं MSLIVE, तो आपको एडिशनल बेनिफिट्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ ही साथ आप और भी कई सारे बेनिफिट्स ले पाएंगे। एक बात वादा कर सकता हूं बच्चों, अगर आप एक बार मुझसे बात करेंगे आपको कभी भी एंजाइटी नहीं होगी, स्ट्रेस नहीं होगा, आप कभी भी परेशान नहीं होंगे, ठीक है जी। So that's the thing guys. So remember code MSLIVE while coming on the plus, ठीक है। चलिए एट लास्ट अगर आपका कोई फ्रेंड जेई की प्रिपरेशन करा, tell them to become a part of Unacademy JEE family. अगर कोई बच्चा फाउंडेशन में है तो you can suggest them Unacademy foundation. Gratitude के चलते ये काम आपको रोज करना चाहिए, लेक्चर्स रोज शेयर करने चाहिए, लेक्चर्स को लाइक करने के बाद में, शेयर करने के बाद में मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाना चाहिए। इसको हम कहते हैं बच्चों attitude of gratitude, giving something. अगर आप ये रखते हैं तो आपके सराउंडिंग में पॉजिटिविटी इकट्ठा होती है। तो जिन लोगों ने अभी तक Unacademy NEET के चैनल को SCRIBE नहीं किया है, लेट्स क्रैक इट गाइस। तो सबसे पहले SCRIBE कर लीजिए ताकि आप इस प्यारे से चैनल का बेहतर कंटेंट एक्सेस कर पाएं और साथ ही साथ बेल आइकन को हिट कर दीजिए। हैशटैग neet live daily के साथ अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर।